Happy new year to all of you. Delhi university का Admission process आप सभी के लिए इस साल काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाला है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को ऑलरेडी पता भी चल गया होगा कि जो Delhi UNIVERSITY का Admission process है फॉर द सेशन ऑफ 2022 से अब एंट्रेंस बेस्ड होने वाला है। बट इस वीडियो में हम बहुत कुछ जानने वाले हैं कि जो Delhi UNIVERSITY का Admission process है वो एंट्रेंस बेस्ड होगा, तो उसके रिगार्डिंग प्रूफ क्या है, किसने कहा है ये और कहाँ पे रिवील हुआ है, तो उसको जानने के लिए आप इस पहले इस वीडियो को देख लो, फिर हम आगे बढ़ते हैं।
देखिए, अब जो 22-23 के एडमिशन्स होंगे एंट्रेंस टेस्ट से होंगे। ये स्टूडेंट के इंटरेस्ट में सिस्टम है और एक ये फेयर चांस सबको देता है।
तो जैसा कि आपने अभी इस वीडियो में देखा, तो ये Delhi UNIVERSITY के वाइस चांसलर हैं जिन्होंने खुद अनाउंस किया है कि जो Delhi UNIVERSITY का Admission process है वो 2022 से आपका जो एंट्रेंस बेस्ड रहने वाला है। अब मेरिट बेस्ड जो Admission process है वो नहीं रहेगा। लेकिन इसी के साथ साथ काफ़ी सारे क्वेश्चंस भी रेज होते हैं यहाँ पे कि आपका जो अगर एंट्रेंस बेस्ड होगा तो उसके लिए Eligibility क्राइटेरिया क्या होगा, साथ ही एंट्रेंस एग्जाम का सिलेबस क्या होगा, साथ ही उसके बाद के फर्दर मोर प्रोसेस क्या रहने वाले हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट Admission Dates क्या होंगी। तो वीडियो में आगे आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन प्रेस करो ताकि आगे के लिए भी हम जुड़े रह सकें और सभी वीडियोस का अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और अगर आपका कोई डाउट है so you can ask me on Instagram. Instagram का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप फॉलो करो और फॉलो करके आप हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हो, I will answer it. So चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और सबसे पहले जानते हैं कि इस Admission process में जो आपका 2022 में रहेगा इसके लिए Eligibility क्राइटेरिया क्या है, क्या कुछ डिफरेंट होने वाला है Eligibility क्राइटेरिया के लिए। तो गाइज मैं आपको बता दूं कि जो Eligibility क्राइटेरिया है Delhi UNIVERSITY के Admission process में वो कोर्स टू कोर्स वेरी करता है। एग्जाम्पल, अगर आप बीए करना चाहते हैं तो लाइक अगर आप बीए हिंदी करना चाहते हैं या फिर बीए इंग्लिश ऑनर्स करना चाहते हैं तो मिनिमम जो Eligibility क्राइटेरिया होता है वो आपके अबव 50% मार्क्स होने चाहिए आपके ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में। ऐसा ही अगर आप बीकॉम करना चाहते हैं तो 55% मार्क्स होने चाहिए। तो ये जो Eligibility क्राइटेरिया था आपका 2020-21 के सेशन तक वो ही सेम रहेगा अभी Eligibility क्राइटेरिया, ये हमारे वाइस चांसलर ने कहा है। तो इसके लिए आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि आपके अगर ट्वेल्थ में मार्क्स हाईएस्ट नहीं आए, जैसे कि 80 90 नहीं आए तो आपका एडमिशन होगा कि नहीं। आपने अगर Eligibility क्राइटेरिया फुलफिल किया है और आप एंट्रेंस एग्जाम को क्लियर कर रहे हो तो आपका एडमिशन जो है वो डेफिनेटली होगा। सो ये बात हो गई Eligibility क्राइटेरिया की। आप अपने कोर्स के अकॉर्डिंग चेक कर सकते हो क्योंकि जो 2020-21 का प्रोस्पेक्टस है उसमें आपको सभी कोर्स के रिगार्डिंग कोर्स टू कोर्स जो कि Eligibility क्राइटेरिया डिफरेंट होता है, तो you can check in it. Next फिर बात आती है कि जो CUCET exam होगा उसका Weightage कितना रहेगा। CUCET का एग्जाम का Weightage मोस्ट प्रोबेबली जैसे कि लास्ट ईयर भी होने वाला था बट रह गया और इस साल भी हो रहा है, तो इस साल भी मोस्ट प्रोबेबली यही है कि 50-50 के Weightage पे रखा जाएगा। 50% आपका जो आपके ट्वेल्थ के मार्क्स होंगे उनको कंसीडर किया जाएगा और 50% जो भी आप एप्टीट्यूड टेस्ट में परफॉर्म करोगे उसको कंसीडर करके मेरिट लिस्ट आएगी। मेरिट लिस्ट में जिस भी स्टूडेंट का नाम होगा उसको काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा। तो ये Admission process का रहेगा Weightage जो कि आपका CUCET का और ट्वेल्थ के मार्क्स के बेसिस पे रहने वाला है। लेकिन अब यहाँ पे बात आती है कि हमें सी you set का सिलेबस क्या होगा। Weightage की तो बात कर ली हमने, सी you set का सिलेबस कितना रहने वाला है। तो सिलेबस के लिए मैंने एक वीडियो पूरी डिटेल बना रखी है जिसमें हमने बात करी है कि सी you set का सिलेबस क्या होगा, सब्जेक्ट्स कौन-कौन से हैं। साथ ही उन सब्जेक्ट्स के लिए मैंने आपको बुक के नेम्स भी बताए हैं जिससे आप अपने घर पे बैठ के ईजिली प्रिपेयर कर सकते हो। तो उस वीडियो को भी आप यहाँ से देख सकते हो, इस वीडियो के बाद यहाँ लिंक है। लेकिन अगर हम मोटा मोटी सब्जेक्ट्स के बारे में बात करें तो सब्जेक्ट्स हैं आपके GK, current affair, logical reasoning, English, basic maths. वो कोर्स टू कोर्स भी वेरी करेगा, बट मोस्ट प्रोबेबली क्योंकि ये सिलेबस आपको और भी जितनी भी यूनिवर्सिटीज हैं जो आपको एडमिशन सी you set के बेसिस पे दे रही थी अभी तक, उनका सिलेबस पैटर्न यही है। जैसे कि राजस्थान में, केरला में और आपका अदर महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, इन सब में भी कुछ यूनिवर्सिटीज थी सी you set exam के बेसिस पे आपको एडमिशन ऑफर करती थी। तो सिलेबस यही है और मोस्ट प्रोबेबली भी यही है कि आप अगर इन कोर सब्जेक्ट्स को अभी से प्रिपेयर करके चलोगे तो आपका जो एग्जाम है, बोर्ड एग्जाम, उसके साथ साथ आप, आप अपने सी you set के सिलेबस को भी इजीली कवर कर लोगे और आपको एग्जाम में कोई परेशानी नहीं आएगी और आप अपना जो एंट्रेंस एग्जाम है वो भी इजीली क्रैक कर लोगे। तो ये हो गई बात की Weightage और सिलेबस की। अब बात करते हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपकी एडमिशन की डेट्स क्या रहने वाली हैं, क्योंकि अब ये जनवरी स्टार्ट हो गया है आज से, तो जनवरी में आपका क्या होगा, ये जो डेट्स हैं ये टेंटेटिव है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, जैसे कि वाइस चांसलर ने भी बताया कि अब इसके ऊपर सी you set exam के ऊपर और Admission process के ऊपर बहुत स्पीडली वर्क होगा। तो जो Admission process है, जैसे कि आपके फॉर्म हर बार मई, अप्रैल मई में आते हैं, अप्रैल मई के बीच में आपके फॉर्म आएंगे, साथ ही अप्रैल एक वन मंथ मिलेगा आपको फॉर्म फिल करने के लिए, उसके बाद आपके लिए एक डेट अनाउंस होगी जिस डेट पे आपको एग्जाम देने जाना होगा, एप्टीट्यूड टेस्ट। लेकिन ये कौन सा मंथ होगा, तो ये आपका जहां तक मोस्ट प्रोबेबली है कि मई टू जून के बीच में होगा। मई टू जून ये रफली एक फिगर है क्योंकि हर बार Admission process इसी टाइम होता है और जितने भी अदर Entrance exam थे होते थे अभी तक Delhi university के या फिर किसी भी अदर यूनिवर्सिटीज़ के, वो इन्हीं मंथ्स के बीच में होते थे। तो ये एक रफली है कि आपका जो एग्जाम है वो मई जून के बीच में होगा। साथ ही फिर जो आपका रिजल्ट अनाउंस होगा और जो आपकी काउंसलिंग होगी वो जुलाई के मंथ तक हो जाएगी। फिर आपकी क्लासेस भी शुरू हो जाती हैं जुलाई के एंड तक, क्योंकि जो एकेडमिक सेशन है वो जुलाई तक शुरू करना होता है as per the UGC guideline. तो ये रफली है, टेंटेटिव है, ये ध्यान रखना। और फर्दर जैसे ही काफ़ी सारी अपडेट्स आएंगी तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, काफ़ी अपडेट आपको फास्टली मिलेंगी ताकि जो कि आपका एडमिशन स्मूथली हो सके। तो चैनल को सब्सक्राइब करो। तो ये कुछ डिटेल्स थी जो कि Delhi university के Admission process के रिगार्डिंग आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी थी। अगर आप Delhi university के एस्पिरेंट हैं और 2022 में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। और अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उस वीडियो को देख लो, आप अपने घर पे बैठ के अपने एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर सकते हो सी you set के लिए। इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो एक लाइक ज़रूर दें। Thank you, God bless you all.